नए बच्चे हैं उनका रिजल्ट भी बहुत बड़ी संख्या में हुआ।
हम्म टॉपर भी पहले अटेम्प्ट।
ये हाँ, पहले अटेम्प्ट की संख्या बहुत ज़्यादा दिख रहा है। मेंस में भी फाइट बढ़ा है, जिनके कुछ के ऑप्शन में बड़े अच्छे मार्क्स हैं, कुछ ने डीआई में अच्छा कर दिया है तो उसका भी असर पड़ा है। और ख़ासकर इस बार जो पेपर टू था उसमें देखे होंगे करेंट के क्वेश्चन ज़्यादा थे। हो सकता है कि फिजिकल स्टैंडर्ड के चलते भी कई लोगों को हटाया गया हो, उनको ये लगा होगा कि हम फिजिकली फिट हैं, तो ये थोड़ा सा जांच और इसको शोध का विषय है। रास्ते में बढ़े हैं तो जैसे भगवान ने आंखें दी हैं, हमें आगे देखना है, हम पीछे ना देखें।
नमस्कार, आप देख रहे हैं NBC24, मैं हूं आदेश पुरी। बीपीएससी 66वीं के फाइनल रिजल्ट घोषित कर दिए गए हैं। आपको बता दें कि छः सौ पचासी कैंडिडेट अफसर बन गए कल रात रिजल्ट आने के बाद। हमारे साथ हैं सीएमई कोचिंग के संजय सर, उनसे बात करेंगे कैसा रिजल्ट रहा, कैसे छात्रों का हुआ, इनके यहाँ से कैसा प्रदर्शन रहा, सभी ओवरऑल सभी चीज़ पर लेकर बात करेंगे। सर, सबसे पहला प्रश्न ये है कि आप रिजल्ट को कैसे देख रहे हैं, किन टाइप के छात्रों का हुआ है? ज़्यादातर हमने देखा टॉप टेन में तो आईआईटी वाले हैं, इंग्लिश मीडियम वाले हैं, हिंदी मीडियम वालों का क्या परफॉर्मेंस रहा है? फिर से एकेडमिक जो हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स ये सब्जेक्ट लिए हुए हैं, उनका क्या प्रदर्शन रहा है? ओवरऑल आप कैसा देख रहे हैं इस बार बीपीएससी को?
आदेश जी, आभार कि आपने इस विषय पे हमें बोलने का मौका दिया। सबसे पहली बात कि शिक्षक के लिए आदर्श जो सफलता होती है, कोई भी रिजल्ट आता है वो मिश्रित रहता है।
हम्म।
और क्योंकि मैं बहुत लंबे समय से तक स्टूडेंट रहा, फिर पंद्रह सालों से पढ़ा रहा हूँ, तो सब मैं एक शब्द में बोला तो एक मिश्रित रिजल्ट रहा। और अगर ओवरऑल रिजल्ट देखेंगे तो कई सारी बातें पता चलती हैं। जो मैंने अभी तक आया मेरे पास आदेश जी यहाँ पे अब पूरी तरह स्टडी नहीं कर, रात को रिजल्ट आया है तो करीब यहाँ पे लगभग साढ़े चार सौ बच्चों का जो इंटरव्यू उनका फॉर्म है, इसमें हर प्रकार के बच्चे हैं, जैसे जो सीएमई से प्रीलिम से जुड़े थे, कई मेन से जुड़े थे और कुछ इंटरव्यू से भी जुड़े थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैं मूलतः रिजल्ट उनको अपना मानता हूँ जो मेरे क्लासरूम से जुड़े थे। इसलिए आजकल तो दौर चल गया है कि मॉक का ले लिए तो वही मेरा स्टूडेंट होगा, उसको हम नहीं मानते हैं।
हम्म। हम्म।
बहुत अच्छे उनका भी है, ठीक है, एक योगदान रहता है, एक सौ बीस नंबर का इंटरव्यू है, बट जो बच्चा जिसको हम अगर प्रीलिम्स में या मेंस में कुछ भी योगदान दे पाए, बच्चा हालांकि अपनी मेहनत पे बनता है तो एक अच्छा लगता है। तो हम संख्या पे नहीं जाएंगे, हमारे यहाँ से लगभग अभी तक एक सौ सत्रह अठारह तक का रिजल्ट, करीब डेढ़ सौ तक आंकड़ा जाएगा। और जहाँ तक आपने बड़ा अच्छा सवाल पूछा जिस पे मेन ध्यान देना चाहिए कि क्या रिजल्ट रहा। देखिए आदेश जी, विभिन्न प्रकार के रिजल्ट हैं। जैसे अभी आप आए थे तो मैंने एक रिजल्ट की चर्चा की थी, वो आ, कल रात को साढ़े दस पौने ग्यारह बजे के आसपास फ़ोन की।
हम्म।
वो पहले कांस्टेबल थी और प्योर कांस्टेबल में सोचिए पढ़ाई में क्या स्थिति होता है कि आजकल जो बिहार पुलिस में काम है, और फिर उसके बाद से वो मेहनत करके इस बार बहुत अच्छा रैंक लाइन को डीवाईएसपी मिला है, वो बबली कुमारी उनका नाम है।
हम्म।
और तो पूरे रिजल्ट में सबसे पहले बिंदुवार बात करें, टॉप टेन में नो डाउट निश्चित रूप से जैसा पिछले दो साल से तीन साल देखा जा रहा है कि इंग्लिश मीडियम के बच्चों की संख्या ज़्यादा है, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर वही बीस तक में मैंने देखा तो कुछ बच्चे हिंदी माध्यम के भी हैं जिनका रिजल्ट आया है। और पीछे में अगर आप जाएंगे तो आप पता होगा छप्पन से उनसठ में संजीव कुमार सज्जन जी हिंदी माध्यम से ही जो मेंस में मार्क्स लाए थे, आज तक उतना कोई नहीं ला पाया है। तो माध्यम का ऐसा नियम नहीं है जैसे यूपीएससी में यहाँ पे दोनों माध्यम के रिजल्ट है। बाद के दौर में मैं देख रहा हूँ कि हिंदी के भी बच्चों की संख्या अच्छी खासी है। तो पहला बात है माध्यम में ऊपर के रैंक में थोड़ा इंग्लिश का प्रभाव ज़्यादा है, बाद में हिंदी वाले हैं एक। नंबर दो, एज ग्रुप भी बहुत बड़ा इशू है, कौन लोग पास कर रहे हैं। हमने ऐसा देखा कि जो नए बच्चे हैं उनका रिजल्ट भी बहुत बड़ी संख्या में हुआ।
हम्म टॉपर भी पहले अटेम्प्ट।
ये हाँ, पहले अटेम्प्ट की संख्या बहुत ज़्यादा दिख रहा है जो नए बच्चे। हाँ, कुछ पुराने भी जैसे टॉप टेन में एक हमारे स्टूडेंट हम लोग से जुड़े हुए हैं जो तिरसठवीं में सीटीओ बने थे, अमर्त कुमार आदर्श जी, अरवल से हैं, तो वो हुए। तो वो जब मुझे याद है तिरसठवीं से पहले भी दो तीन बार दे चुके थे, तो वो भी हैं। लेकिन जहाँ तक मुझे ध्यान आ रहा है हमारे साथ तो सब लोग दस में बहुत नहीं जुड़े हुए हैं, तीन लोग हैं उसमें से, लेकिन छः सात लोग मुझे लगता है नए बच्चे हैं, तो नए की संख्या ज़्यादा है, मतलब बिगनर्स के रिजल्ट्स ज़्यादा हैं, एक नया ट्रेंड है। ये इसलिए भी हो सकता है कि इधर लगातार जो बीपीएससी का एग्जाम्स हुआ उसका फायदा हो रहा है। तीसरी बात है बैकग्राउंड का। बैकग्राउंड में देखिए शुरुआत के रैंकेज में जो टेक्निकल फील्ड के बच्चे उनकी संख्या ज़्यादा है, बट कुछ आर्ट्स वाले भी हैं और बाद में आर्ट्स की संख्या मुझे ठीक ठाक दिखी है। अब आते हैं विषयों पर। विषय से संतुलित रिजल्ट है, जैसा आयोग ने देखा, जैसे चौंसठवीं में मैथ्स के टॉपर हो गए थे। इस बार मुझे पता नहीं कि टॉपर का क्या सब्जेक्ट है, मैं उनसे मतलब परिचित नहीं हूँ, पर जो बाद के रैंक में एक सदानंद जी हैं जो हम लोग यहाँ से जुड़े हुए थे, तो उनका एट्थ रैंक है। वो हमारे यहाँ पीटी और मेंस के छात्र नहीं हैं, लेकिन वो इंटरव्यू हमारे यहाँ से दिए थे। उनका मैंने देखा तो जो टॉप रैंक आदमी देख लेता है उनका, हाँ डीएसपी, उनका मैथ्स है उनका सब्जेक्ट।
डीएसपी हैं।
अमर्त जी जो हैं वो पहले से मेंस में जुड़े थे, पहले से जुड़े हुए हैं, तिरसठवीं से जुड़े हुए हैं, तो उनका जो सब्जेक्ट है वो एल एस डब्ल्यू है। तो मुझे लगता है कि वो पैटर्न सेम रहा है। अगर ओवरऑल देखा जाए तो कुछ विषय से ज़्यादा रिजल्ट है। बच्चा बैकग्राउंड उनका टेक्निकल से है, बट जैसे हम लोग का इंटरव्यू का भी जो ग्रुप चल रहा था, लगभग साढ़े चार सौ पाँच सौ जो इंटरव्यू दिए, तो हम लोग ग्रुप बनाते हैं, उसमें हमने देखा कि जैसे आर्ट्स के सब्जेक्ट में ज्योग्राफी के लड़कों की संख्या ज़्यादा थी, उसी के थोड़ा सा कम था हिस्ट्री, एल एस डब्ल्यू भी था पर पहले जैसा नहीं था, जैसे पहले जिस प्रकार से खूब ज़्यादा होते थे, बट अभी भी टॉप थ्री की बात करेंगे तो ज्योग्राफी हिस्ट्री लगभग बराबर, थोड़ा सा हिस्ट्री कम हो सकता है, और फिर आपका एल एस डब्ल्यू था, तीन विषय। अन्य विषयों में आप देखा जाए तो पब्लिक एड से भी रिजल्ट है, लेकिन इसके बाद कैटेगरी में है, पब्लिक एड से है आदेश जी, आपका सोशियोलॉजी से रिजल्ट है, पी एस I R से रिजल्ट है।
हिस्ट्री का सर क्या है?
हिस्ट्री का रिजल्ट आप सेकेंड या थर्ड के रेंज में ले सकते हैं, मतलब सेकेंड, अब एग्जैक्टली तो हमने पूरा काउंट नहीं किया है। और टॉप रैंक में फिफ्टी में मुझे दो लड़के दिखे थे, एक लड़की एक दो, दो बच्चों का मुझे दिख रहा था। ए, मतलब कहा जाए तो अभी भी लगभग टॉप थ्री में हिस्ट्री, सॉरी ज्योग्राफी, हिस्ट्री और एल एस डब्ल्यू का आज भी पकड़ है, जो पुराना पैटर्न चला था, बट एल एस डब्ल्यू पहले से थोड़ा सा कम हुआ है। चौथी बात मैं बोलना चाहूँगा कि मार्क्स इस बार इंटरव्यू के भी मार्क्स का असर पड़ा है, जैसा मुझे लगा। इंटर अब मार्क्स तो पता नहीं कि क्या आया होगा, लेकिन इंटरव्यू का भी मार्क्स मैटर कर रहा है, ऐसा बच्चों से बातचीत से पता चला कि उनका इंटरव्यू कम गया तो उनका नहीं हुआ है, मतलब ऐसा गया, अब संभावनाओं पे है। मेंस में भी फाइट बढ़ा है, जिनके कुछ के ऑप्शन में बड़े अच्छे मार्क्स हैं, कुछ ने डीआई में अच्छा कर दिया है तो उसका भी असर पड़ा है। और ख़ासकर इस बार जो पेपर टू था उसमें देखे होंगे करेंट के क्वेश्चन ज़्यादा थे, जैसे कि हरित ऐप वाला जो क्वेश्चन आ गया था, तो करेंट को किसने अच्छा मैनेज किया उनके रिजल्ट हमने ज़्यादा देखा है। ये जो मुझे लगा प्रथम दृष्टि आदेश जी। जी
सर एक चीज़ और सर आ रही है, इसमें कुछ विवाद आ रहा है कि टॉप टेन के कुछ छात्र हैं, उनका कहना है कि हमने अपना पहला चॉइस डीएसपी रखा था, लेकिन उनका पांचवा चॉइस कंफर्म होता है। हम नाइन्थ रैंक के हैं, आपको बता दें कि एक कैंडिडेट है, नाइन्थ रैंक उनका आया है, और वो बता रहे हैं कि हमने पहला डीएसपी रखा था, फिजिकली मैं फिट हूँ और मेरा पांचवा चॉइस कंफर्म हुआ है कल्याण पदाधिकारी। इसी तरह और भी दो तीन हैं जिन्होंने, जिनसे अभी हम नहीं पूछे हैं, इसलिए उनका नाम हम उजागर नहीं कर रहे हैं। तो उन लोगों का भी कहना है कि हमने पहला प्रेफरेंस डीएसपी रखा और हमें दूसरे पद मिल गए हैं, निराश हैं काफ़ी वो।
बहुत बढ़िया सवाल है आदेश जी, ऐसा हमें भी लगा है, पर आप लोग मीडिया बंधु हैं, आप लोग ज़्यादा पकड़ रहता है और आप तो बड़ा अच्छे इस पे काम भी कर रहे हैं आजकल। हमने कल देखे होंगे कि रिजल्ट से पहले टॉप टेन का लिस्ट बाहर डिस्क्लोज हो गया, मतलब आ गया था, जो प्रेस विज्ञप्ति के रूप में आया था। और उसमें हमने देखा जो हमारे यहाँ से जुड़े हुए थे अमर्त कुमार आदर्श जी, तो उनको उसमें दो नंबर दिखाया गया था। और मुझे, मैं बड़ा खुश हुआ कि चलो भाई दो नंबर है तो उनको ऊपर का रैंक मिल जाएगा, तो उनको लेकिन मिल रहा है माइनॉरिटी वेलफेयर का दो ही सीट था, उसमें सेकेंड रैंक है और ओवरऑल में उनका रैंक टेंथ मेरिट लिस्ट में है। तो उनसे अभी दोपहर में उन्होंने मुझे फ़ोन किया था, तो उन्होंने ये बात बताया कि सर चूँकि मैं ऑलरेडी सी टी ओ मुझे तिरसठवीं मिल गया है, तो हमने एस डी एम था नहीं तो हमने भरा नहीं था, और अब जहाँ तक डीएसपी वाली बात है उसमें मेरे संज्ञान में तो मुझे इस बारे में कम जानकारी है, पर इस बात को और जांच करना चाहिए। हो सकता है कि फिजिकल स्टैंडर्ड के चलते भी कई लोगों को हटाया गया हो, उनको ये लगा होगा कि हम फिजिकली फिट हैं, तो ये थोड़ा सा जांच और इसको शोध का विषय है। जी
ठीक है सर, एक चीज़ और है सर, मेरे मेरे ऑफिस में कई गार्जियन का फ़ोन आया, छात्रों का फ़ोन आया, बड़े ही उदास हैं जिनका नहीं हुआ, इंटरव्यू से नहीं होना बड़ा ही दुखदाई भी होता है, आपको भी सर पता होगा, वो उनको आप क्या कहना चाहते हैं सर?
आदेश जी, बहुत अच्छा सवाल है। अब जैसे मेरी भावभंगी मसले मैं बहुत बहुत खुश नहीं हूँ, क्योंकि मेरे बहुत सारे क्लोज स्टूडेंट का नहीं हुआ है, क्योंकि अगर उनका होता तो अच्छा लगता और इस, इसकी तो पीड़ा समाप्त नहीं होती। मैं बस एक बात बोलना चाहूँगा कि कई सारे बच्चों में वो प्रीलिम्स में सफल होके आए, फिर ए, कुछ बच्चों में वो मेंस में सफल होके आए, वो इंटरव्यू तक सोच पहुँचे, तो ये मानकर चले कि अगर वो इंटरव्यू तक पहुँचे हैं तो अगली बार उनका ए, उनका हो जाएगा। मैं एक वाकया से ख़त्म करूँगा इस बात को। एक मेरे पास एक मैसेज आया था, उनका नाम है मितेश कुमार नाम है। वो एक दिन मॉक में मैं लास्ट में आया अपना क्लास लेके तो आए, तो उन वो पिछले शायद चार या पांच बार से इंटरव्यू दे रहे थे। मितेश कुमार नाम हो या उनका नाम हो आपका नितेश कुमार, मेरे मोबाइल में मितेश कुमार से सेट है। देखिए क्या लिखा हुआ है, selected supply inspector, thank you sir, valuable guidance sir, आपका टोटका काम आ गया, मेरा लगातार पांच इंटरव्यू था, आपसे मिले थे। ये मैं वर्ड इसलिए बोलना चाहता हूँ, इसलिए नहीं कि मैं कुछ प्रचार से बहुत सारे बच्चे पास किए होंगे, मैं कहना चाहता हूँ ना कि पांचवी बार है तब भी बच्चा लगा हुआ है ना, पांच इंटरव्यू, और कोई एक कोई नहीं कि मैं प्रायोजित या कोई अचानक आपने बोला मैंने नहीं देखा, ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं।
हम्म हम्म पांच इंटरव्यू हम्म
एक लड़का, मैं नाम नहीं उनका बोलूँगा, उनका शायद चौथा बार होगा और कल मैं फिर बात नहीं कर पाया, उनका नाम अमरेंद्र कुमार है और उनका नहीं हुआ। मैं बस कहना चाहता हूँ कि अगर ए, रास्ते में बढ़े हैं तो जैसे भगवान ने आंखें दी हैं, हमें आगे देखना है, हम पीछे ना देखें। और एक बड़ी पॉजिटिव बात सोचा जा सकता है कि इस बार जो सड़सठवीं का एग्ज़ाम है उसमें 88 एसडीएम है, 20 डीवाईएसपी है, जिसका बहुत ज़्यादा क्रेज है आदेश जी।
हम्म
तो मैं कहूँगा कि वो आगे देखें।
हम्म
हम भी खुद करीब तक पहुँचे थे, मैं भी कोई कोचिंग टीचर बनने के लिए दिल्ली नहीं गया था। पिताजी ने बोला कि बेटा जाओ तैयारी करना, जो बिहार का पैटर्न चलता है, आईआईटी नहीं हुआ तो तुम आईएएस बन जाना। मैं आईआईटी भी नहीं, नहीं निकाल पाया, डीयू में अच्छा रैंकर रहा, फिर JNU तक गया, नहीं पास कर पाया। मैं आदेश जी थर्ड स्टेप तक भी पहुंचा, पर ए, हम सोचे कि हम आगे बढ़ते चले, तो फिर मैं प्रोफेसर में भी हुआ और अभी प्रयास करता हूँ। जो अच्छे से पढ़ रहे हैं आदेश जी वो बहुत आगे जाएंगे, और वो धैर्य रखें, तुरंत लग जाए, आज से ही लग जाए, और लग जाए कि सड़सठवीं का प्रीलिम्स अगस्त लास्ट में हो, सितंबर फर्स्ट वीक में हो, उसको निकाले और फाइनली मेरे उनके लिए बस कहूँगा कि धैर्य रखें, मेहनत ज़रूर रंग लाती है।
जी तो मेहनत ज़रूर रंग लाती है। हमारे साथ थे आ, संजय सर और इन्होंने सारा चीज़ बताया, सब्जेक्ट वाइज, एज ग्रुप लेकर, मीडियम लेकर, और इनका यही कहना है कि वैसे छात्र जिनका नहीं हुआ है वो लगे रहें, कंपटीशन है यहाँ पर, एक तरह से कहें तो लाखों में से कुछ सौ को चुना जाता है, तो बाहर होने के लिए ही ये सब परीक्षाएं होती है। तो इसमें जो अच्छा प्रदर्शन करता है उन्हीं का चयन होता है। आपका इस बार नहीं हुआ, आप पूरे जोश के साथ अगली बार में लगे, अगली बार में आपका ज़रूर फाइनल होगा। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।